भाजपा के राष्ट्रीय महामंत्री और पार्टी के वरिष्ठ नेता kailashvijayvargiya जमकर चर्चाओं में हैं। वजह है पीएम नरेंद्र मोदी जो उनके भतीजे की शादी में शामिल होने पहुंचे थे। अब सियासी गलियारों में उनकी राजनीतिक ताकत को लेकर फिर अटकलें शुरू हो गई हैं। दरअसल बीते दिन kailashvijayvargiya के भतीजे की शादी के कुछ वीडियो सामने आए हैं। शादी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शिरकत की और स्टेज पर जाकर वर वधू से मिले, साथ ही उन्हें आशीर्वाद दिया। फिर वहां से नीचे उतरने तक मोदी के साथ उनकी सुरक्षा टीम, खुद विजयवर्गीय, केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर और अन्य लोग दिख रहे हैं। ये वीडियो बीते 3 दिसंबर का बताया गया। जानकारी के मुताबिक इसके पहले विजयवर्गीय के छोटे भाई विजय विजयवर्गीय के बेटे विवेक की शादी को लेकर लोनावला हिल स्टेशन महाराष्ट्र में 3 दिन अलग अलग कार्यक्रम थे। फिर एक शाही रिसेप्शन 21 सितंबर की रात बंगला नंबर 3 कृष्ण मेनन मार्ग नई दिल्ली केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर के बंगले पर रखा गया था, जिसके बाद अब विजयवर्गीय के समर्थक उनका और भी बड़ा कद मानते हुए कोई बड़ा पद मिलने की संभावना जता रहे हैं। प्रधानमंत्री अपने मंत्रियों और टीम के साथ स्टेज पर पहुंचे। वहां वर वधू ने उनके पैर छूकर आशीर्वाद लिया। वहीं इस शादी में कई दिग्गज नेता शामिल हुए। दूसरी तरफ विजयवर्गीय और केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर की लगातार बढ़ रही घनिष्ठता भी राजनीतिक हलकों में जमकर चर्चाओं में है।